लोबी शेरो हुन तक दी तला देम था भाई दासोब रहां देवे जितने अतर और अस्टेलिया दा कोई आउट नी वॉनर ने ते मिचल मार्श ने बाबाजी कुट-कुट के फास्ट बोल रहां दी बिल्कुल पतीले अरगी कर दीती है मांज जो है पतीले अरगी छिका स्ट स्क्वेर लेग कवर हर पास से बिल्कुल इजी पेस विकेट है यह पाकिस्तानी हैदराबाद जिनने मैच घेट ने मिनु लागा दावा पूणे चार सो चेज करनली त्यार हो जो जो हलाता है स्टम पाजी आल लोजी बेस मिला करके छका नंबर पंताली कोठें दे उतना न ना रेड के पाजी मेरा ख्याल सी भी तंबुआ दे उत्तों दी कोठें दे पार गया वा लेकिन गेंद पाजी रेड़े पैगी या फील्डर सारे खोल गया हलात जो नजर आ रहे है साब नाल मिनु नहीं लगदा पया कि पाकिस्तानी टीम ऑस्टेलिया नों आउट कर पाममदवसीम जूनियर दी बहुत ही डिसपॉइंटेड है यार मैंस बॉलर तो इन्हों इन्हीं देर था पाकिस्तानी टीम देंदा चिच्छड हार्च मेड़े आया लेकिन की मजाला के को गेंद कर जवे एदी बंदेर यहालता कि सीमी सिद्धी नहीं होई एक उन्दी व सामा बॉल करन मैं तो नहीं ताथिया आउट स्विंग करनी है थोड़ा जा तुसी एफिर अखले हाथ तोड़ी सीम यह से आपराइट जान दी है थोड़ी बहुत वेड़ चली जान दी लेकिन वसीम दा सब तो बड़ा प्रॉबलम है कि वसीम दा सीम ही अदना जा रहा है मतलब सिद्धा सीम जान दी बजाए उदा सीम बिल्को लेंज जा रहा है अब्राइब ने आउट्स्वेंग ना सिद्धी ना एदार इंस्वेंग ना आउट्स्वेंग ना को वेवर्ड सीम ताके को हिल जए लेकिन बॉल जाएगी एदा यह बिलको लाकिदा वह अब रयादी बॉल जान दिया और चाकर देवेच जनाब होंदरों उसामा मीर ने तो बहुत बड़ा प्रोब्लम है